छत्तीसगढ़ सरकार की पी.डी.एस. योजना के तहत प्राथमिक कृषि शाख सहकारी समिति के मार्फत खाद्यान्न वितरण प्रणाली में लोगों को एक रुपया किलो में चावल लेना काफी महंगा पड़ रहा है। सूबे के मुखिया द्वारा सहकारी समितियों के माध्यम से गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों को एक रुपए किलो में प्रत्येक परिवार को 35 किलो चावल सहित अन्य खाद्यान्न उपलब्ध कराया जाता है। लेकिन अब एक ऐसा फरमान जारी हुआ है कि राशन कार्ड धारियों को महीने के 15 दिन बाद राशन मिलेगा, जिसको लेकर गरीब परिवार बेहद ही परेशान है। इस पूरे मामले पर देखिए गरियाबंद से शेख इमरान की ये रिपोर्ट। ये मामला है गरियाबंद जिले से, जहां अब राशन कार्ड धारियों को चावल लेने के लिए 15 दिनों का इंतजार करना होगा। गरीब परिवार महीने के शुरुआत में ही सरकारी उचित मूल्य दुकान में राशन लेने पहुंच जाते हैं और चावल लेने घंटों लाइन लगाकर अपनी बारी का इंतजार करने के बाद जब पता चलता है कि राशन के द्वारा जारी नए फरमान में राशन कार्डों का आधार से भौतिक सत्यापन किए बिना राशन पखवाड़े भर के बाद ही दी जाएगी। ये फरमान सुनकर राशन दुकान में ही कई लोग सर पकड़कर बैठ गए, क्योंकि ऐसे में दैनिक रोजी मजदूरी कर जीविकोपार्जन करने वाले परिवारों के बीच एक बड़ी मुसीबत आ गई है। जहां एक वक्त का भोजन मिलना मुनासिब नहीं है, वहीं पखवाड़े भर के लंबी अवधि के बाद चावल मिलना समझ से परे है।
कट जाएगा तो हम किसमें जिएंगे? एक तो हमारे पास दस कट्ठा जमीन है, इसमें भी मैंने बीमारी से क्षति हो गया है। और
काका भी बोल रहे हैं कि अभी चावल नहीं मिलेगा, पंद्रह तारीख तक इंतजार।
अगर वो पंद्रह तारीख का नहीं मिलेगा तो हम कैसे करेंगे? अगर अब हमको पंद्रह तारीख के नहीं मिलेगा तो हम कैसे करेंगे?
अभी खाने
आप बता रहे हो, अरे हमारे पास कुछ नहीं है, इसीलिए हम चुमड़ी धर के आए हैं भाई।
अभी तक चावल नहीं मिला है।
नहीं मिला है,
तो अभी कैसे करेंगे?
वही तो हम आपको पूछ रहे हैं, क्या क्या किया जाए सर की के या पैसा दो दस रुपये हम कहीं बिस्कुट खाएंगे।
इतनी स्थिति है।
हाँ जी, जाओ हमारे तो देखो साला हमारे सर सर्कल में देखबे ना तो बीमारी के बारे त्रस्त है।
हमला जरूरत है चावल दे के पंद्रह तारीख के चावल दी तो का मतलब परी भाई जब हम मजदूर है भूख मर गए तो का मतलब परी।
चावल मिला थे अभी चावल मिला थे नहीं तोला मिला थे कि पंद्रह तारीख के इंतजार करल कहा थे।
हाँ। ते पंद्रह तारीख की इंतजार काला करे सकबो हमन गरीब आदमी का।
तो अभी खाए बर है?
अभी खाए बर रहतीस तो सोसाइटी का बर आते रे भैया।
कितना परेशानी हुई फिर ऐसन में?
अब कितना परेशानी हुई हमारे बाल बच्चा ला लांघन भूखन से रखल पड़ जाई ना। सरकार कर हम अभी मांग करना चाहत हन।
समय में चावल दे।
हाँ हमारे समय में चावल मिलना चाहिए।
प्राथमिक कृषि शाख सहकारी समिति के सेल्समैन का साफ शब्दों में कहना है कि संख्या अंतर्गत तकरीबन 1976 कार्डधारी हैं, जिनमें से 1375 कार्डों का आधार लिंक हो चुका है। उनको 1 से 30 तक राशन दिया जाना है। शेष 601 कार्ड का आधार लिंक नहीं हुआ है। उन कार्डधारियों को 15 से 30 नवंबर तक राशन प्रदान किया जाएगा।
जी जिन लोगों का आधार कार्ड सत्यापन हो चुका है उन लोगों का उन लोगों का खाद्यान्न एक तारीख से लेकर तीस तारीख तक वितरण करना है और जिन लोगों का आधार त्रुटिवश है, सत्यापन नहीं हुआ है, ऐसे लोगों को पंद्रह तारीख से लेकर तीस तारीख तक के वितरण करना है। नहीं, जैसे जैसे आधार इनका ऑनलाइन होते जाएगा, उनका सूची एक नंबर एक तारीख से शुरू होते जाएगा। जी, उनके लिए तो अब शासन का वही निर्देश है, दो प्रकार की सूची है, एक एक नंबर सूची और दूसरा दो नंबर। एक नंबर वालों को एक तारीख से तीस तारीख तक के वितरण करना है और दो नंबर सूची को पंद्रह तारीख से तीस तारीख तक वितरण करना है और उनसे फॉर्मेलिटी लेना है आधार कार्ड का, चाहे बैंक पासबुक का या फिर कोई परिचय पत्र, मतदाता परिचय पत्र है, ड्राइविंग लाइसेंस है, इन सब दस्तावेज लेना है उनसे।
ऐसे में उन गरीब बेबस परिवारों के बीच अब 15 दिन भूखे रहने की स्थिति है, जो सिर्फ पी.डी.एस. योजना के सहारे एक वक्त की रोटी हासिल करते हैं। अब उनके सामने बड़ी चुनौती है कि आखिरकार 15 दिनों का राशन की व्यवस्था कहाँ से होगी।
खाद्य विभाग के इस नए आदेश से राशन कार्डधारी अब बेहद ही परेशान हैं, क्योंकि माह के पंद्रह दिन उनको चावल नहीं मिलेगा। माह के पंद्रह तारीख को उनको चावल दिया जाएगा। ऐसे में उनके सामने बड़ी परेशानी सामने आ चुकी है, क्योंकि माह भर जो राशन कार्डधारी है वो इसी तरह राशन लेते हैं शासकीय राशन दुकान से और अपना जीवन यापन करते हैं, क्योंकि गरीबी रेखा के नीचे वालों को ही चावल दिया जाता है। चूँकि इस नवंबर माह में लगभग पंद्रह दिनों तक अब चावल नहीं दिया जाएगा। पंद्रह तारीख के बाद चावल देने की बा, बात यहाँ पे सामने आई है। बहरहाल जो हितग्राही हैं, जो राशन कार्डधारी है, वो अब बेहद ही परेशान है, क्योंकि पंद्रह दिन का उनको इंतजार करना पड़ रहा है। ऐसे में जो चावल जो यहाँ से लिया जाता है वो गरीब परिवार जो है महीने भर उपयोग करते हैं और माह का इंतज़ार करते हैं ताकि एक या दो तारीख को फिर से पुनः चावल ले सके। लेकिन जैसे ही आदेश आया, अब जो प, गरीब परिवार है, जो राशन कार्डधारी है, वो अब परेशान है। अब देखना ही होगा कि इस परेशानी के से निपटने के लिए सरकार द्वारा क्या कुछ पहल की जाती है। ग्लिप्स डॉट इन के लिए कैमरामैन लक्ष्मी शंकर के साथ शेख इमरान, गरियाबंद। ग्लिप्स डॉट इन में खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।
For more information, log on to www.glibs.in.